जय श्री कृष्णा। आइए सुनते हैं Vijaya Ekadashi kab hai, शुभ मुहूर्त, पूजन विधि, महत्व एवं इस दिन क्या करें क्या ना करें। व्रतों में प्रमुख व्रत नवरात्रि, पूर्णिमा, अमावस्या और एकादशी के हैं। उसमें भी सबसे बड़ा व्रत एकादशी का माना जाता है। चंद्रमा की स्थिति के कारण व्यक्ति की मानसिक और शारीरिक स्थिति खराब और अच्छी होती है। ऐसी दशा में एकादशी व्रत से चंद्रमा के बुरे प्रभाव को रोका जा सकता है। यहाँ एकादशी का व्रत रखने से ग्रहों के असर को भी काफी कम किया जा सकता है। विजया एकादशी अपने नाम के अनुसार विजय दिलाने वाली मानी जाती है। इस एकादशी पर भगवान विष्णु की उपासना होती है। इस एकादशी का व्रत करने से भयंकर विपत्तियों से छुटकारा पा सकते हैं। विजया एकादशी पर पूजा उपासना करने से बड़े से बड़े शक्तिशाली शत्रुओं को परास्त कर सकते हैं। इस बार विजया एकादशी की तारीख को लेकर लोगों में बहुत उलझन है कि विजया एकादशी 16 फरवरी या 17 फरवरी को मनाई जाएगी। विजया एकादशी का व्रत फाल्गुन माह की कृष्ण पक्ष की एकादशी को रखा जाता है। इस बार विजया एकादशी 16 फरवरी और 17 फरवरी दोनों दिन मनाई जाएगी। विजया एकादशी की तिथि का प्रारंभ 16 फरवरी को सुबह पाँच बजकर बत्तीस मिनट पर होगा और इसका समापन 17 फरवरी को रात दो बजकर उनचास मिनट पर होगा। उदया तिथि के अनुसार विजया एकादशी 16 फरवरी को ही मनाई जाएगी। वैष्णव समुदाय की एकादशी 17 फरवरी को मनाई जाएगी। विजया एकादशी का पारण 17 फरवरी को सुबह आठ बजकर एक मिनट से लेकर नौ बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। आइए सुनते हैं विजया एकादशी पूजन विधि। विजया एकादशी से एक दिन पहले उस पर एक वेदी बनाकर उस पर सप्तधान्य रखें। विजया एकादशी के दिन श्री हरि की स्थापना एक कलश पर करें। इसके बाद श्रद्धा पूर्वक श्री हरि का पूजन करें। मस्तक पर सफेद चंदन या गोपी चंदन लगाकर पूजन करें। उसके बाद पंचामृत, फूल और ऋतुफल अर्पित करें। इस दिन उपवास रखना बहुत ही उत्तम माना जाता है। अगर आहार ग्रहण करना है तो सात्विक आहार ग्रहण करें। शाम को आहार ग्रहण करने से पहले उपासना और आरती जरूर करें। अगले दिन प्रातःकाल उसी कलश का और अन्नवस्त्र का दान करें। अगर उपवास रखें तो बहुत उत्तम होगा, नहीं तो एक समय सात्विक भोजन ग्रहण करें। विजया एकादशी के दिन चावल और भारी खाने का सेवन ना करें। रात में इस दिन भगवान विष्णु की पूजा अवश्य करें। इस दिन क्रोध न करें। अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें और आचरण पर भी नियंत्रण रखें।